Welcome to our YouTube channel. आज हम ज्योग्राफी से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको हम सॉल्व करेंगे ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से। आइए देखते हैं आपके कितने आंसर सही होते हैं और हमारे कितने आंसर सही होते हैं। चलिए टेस्ट लगाते हैं। भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कोलकाता में है, देहरादून में है, भोपाल में है या इनमें से कोई नहीं? तो इसका उत्तर सही उम्मीद है देहरादून होगा। वायुमंडल में सबसे अधिक जो है ओजोन कहाँ पर केंद्रित होता है? मिस मिसोस्फीयर में होता है या ट्रोपोस्फीयर में होता है या स्ट्रेटोस्फीयर में होता है या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर होगा हमें लगता है स्ट्रेटोस्फीयर जो है अर्थात समताप मंडल, वहाँ पर वायुमंडल में सबसे अधिक ओजोन केंद्रित होता है। तो स्ट्रेटोस्फीयर पे हम क्लिक कर देते हैं। जो जो यूरोपा है, यूरोपा किसका प्राकृतिक उपग्रह? शुक्र का है, मंगल का है, बृहस्पति का है या इनमें से कोई नहीं? तो यूरोपा जो है वो बृहस्पति का प्राकृतिक उपग्रह है, तो बृहस्पति पर क्लिक करते हैं। दुनिया का सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? लेक विक्टोरिया है या हाई हाई इस्वान है या लेक सुपीरियर है या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर हमें लगता है लेक सुपीरियर जो है दुनिया का सबसे बड़े मीठे पानी की झील है। चलिए इस, इस पर क्लिक करते हैं। सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? गैलीलियो ने की थी या जे एल बेयर्ड ने की थी या कोपरनिकस थे उन्होंने की थी या इनमें से कोई नहीं? किसने की थी सौर प्रणाली की खोज? तो कॉपरनिकस जो है उन्होंने सौर प्रणाली की खोज की थी। हमें लगता है कॉपरनिकस पर क्लिक करना चाहिए। चलिए कॉपरनिकस पर क्लिक करते हैं। चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर उसके भार के बराबर होता है, तो कितने गुने भार के बराबर होता है? एक बटा चार या एक बटा आठ या एक बटा छः या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो हमें लगता है एक बटा छः जो है ये सही उत्तर होना चाहिए। एक बटा छः, चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार जो है पृथ्वी पर उसके भार के एक बटा छवें भाग के बराबर होता है, तो एक बटा छः को हम क्लिक करते हैं। बनिहाल जो दर्रा है वो भारत में किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश में है या उत्तराखंड में है, जम्मू कश्मीर में है या इनमें से कोई नहीं? तो जो बनिहाल दर्रा है वो जम्मू कश्मीर में है, तो जम्मू कश्मीर को क्लिक करते हैं। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे चमकीला ग्रह जो है बृहस्पति है या मंगल है या शुक्र है या इनमें से कोई नहीं? तो सबसे चमकीला ग्रह जो है वो शुक्र जो ग्रह होता है सबसे चमकीला ग्रह होता है। पृथ्वी के जो सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है, अर्थात पृथ्वी के सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है? शुक्र है या बुध है, मंगल है या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? चलिए इसमें हम देखते हैं। तो जो शुक्र है वो बताया जाता है पृथ्वी के सर्वाधिक निकट ग्रह होता है, शुक्र पर हम क्लिक करते हैं।
वायुमंडल का सर्वाधिक जो है अस्थायी तत्व है, तो वायुमंडल में सबसे ज़्यादा तो नाइट्रोजन पाया जाता है, इसमें नाइट्रोजन दिया गया, लेकिन इस पूछा हुआ है कि सर्वाधिक अस्थायी तत्व कौन सा है, तो नाइट्रोजन हो सकता है या जलवाष्प है कि ऑक्सीजन है या इनमें से कोई नहीं। तो इस पर क्लिक करते हैं, जलवाष्प जो होता है वो वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व है। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? तो उत्तरी ध्रुव जो है नॉर्थ पोल है, उसकी खोज किसने की थी? रॉबर्ट पियरी ने की थी, या जो तस्मान है उन्होंने की थी, या जॉन केबोट है उन्होंने की थी, या इनमें से कोई नहीं, तीनों लोगों में से कोई नहीं, किसने की थी? तो हमें लगता है जो रॉबर्ट पियरी थे उन्होंने उत्तरी ध्रुव की खोज की थी। सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है? सूर्य के सबसे पास ग्रह कौन सा है? बुध है, बृहस्पति है, शुक्र है, या इनमें से कोई नहीं? तो बुध पर क्लिक करते हैं, बुध। संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? संसार में जो सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? कोटोपैक्सी है, या फ्यूजियामा है, या किलायु है, या इनमें से कोई नहीं। तो किलायु पर हम क्लिक करते हैं, पता चलता है किलायु जो है संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है। कोयराबाद किस राज्य में स्थित है? तो कोयराबाद कहाँ स्थित है ये पता करना है। सिक्किम में क्लिक करें या कर्नाटक पे, बिहार पे, या इनमें से कोई नहीं। तो चलिए कोयराबाद को हम क्लिक करते हैं बिहार, क्योंकि बिहार में सुने सुना गया है कि जो कोयराबाद है वो स्थित है। गुरु शिखर की चोटी किस राज्य में स्थित है? तो गुरु शिखर की चोटी कहाँ है? केरल है, हरियाणा है, राजस्थान है, या इनमें से कोई नहीं। तो राजस्थान पर क्लिक करते हैं क्योंकि गुरु शिखर जो चोटी है वो राजस्थान में स्थित है। विश्व का सबसे गहरी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर है, बैकाल झील है, टस्क झील है, या इनमें से कोई नहीं। तो विश्व की सबसे गहरी झील जो है बैकाल झील है। विश्व की सबसे नवीनतम चोटी कौन सी है? तो काराकोरम है, या कंचनजंगा है, या माउंट एवरेस्ट है, या इनमें से कोई नहीं। तो इस पर हम क्लिक करते हैं, माउंट एवरेस्ट जो है इस पर क्लिक करते हैं। निम्नलिखित में से आप देखिए कौन सा ग्रह है जिसके चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है, अर्थात कौन से ऐसा ग्रह है जिसके चारों ओर जो है घूमने वाला कोई उपग्रह नहीं है। मंगल और शुक्र होता है, या बुध या शुक्र होता है, मंगल या बुध होता है, या इनमें से। तो जो बुध और शुक्र होता है शायद उसी के चारों ओर घूमने वाला कोई भी उपग्रह नहीं है। तो हम बुध और शुक्र को क्लिक करते हैं। सौरमंडल के बारे में विश्व की समक्ष जो है जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय जो है किस विद्वान को जाता है? तो जो सौरमंडल है उसके बारे में जो विश्व के समक्ष जो है पूरी जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय कौन से विद्वान है उनको जाता है? गैलीलियो को जाता है, केपलर को जाता है, या कॉपरनिकस को जाता है, इनमें से। तो उम्मीद करते हैं जो कॉपरनिकस जो है शायद उन्होंने ही सौरमंडल से के बारे में विश्व के समक्ष जो है जानकारी प्रस्तुत की थी। तो सौर कॉपरनिकस को हम क्लिक करते हैं। भारत का सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक राज्य कौन सा है? अर्थात कॉफी के उत्पादन में सबसे बड़ा राज्य कौन था? आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है, केरल है, या तो कर्नाटक इसका सही आंसर है, क्योंकि कर्नाटक चर्चा में बना था कि कॉफी उत्पादक में सबसे बड़ा राज्य है, तो कर्नाटक पर हम क्लिक करते हैं।
आप देखिए जो कालाहारी मरुस्थल है वो कहाँ पर स्थित है? फिनलैंड में है, जर्मनी में है, अफ्रीका में है या इनमें से कोई नहीं है। तो कालाहारी जो है मरुस्थल आप देखें जो अफ्रीका है वहाँ पर स्थित, क्योंकि ये अक्सर चर्चा में बना रहता है तो हम अफ्रीका को क्लिक करते हैं। आप देखिए सौर मंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? पृथ्वी के समान कौन सा ग्रह जो है बड़ा है सौरमंडल में हमारे? बुध है, मंगल है, शुक्र है या इनमें से कोई नहीं। तो आप देखिए जो शुक्र है बताया जाता है कि वह ग्रह जो है लगभग पृथ्वी के जितना ही बड़ा है, तो शुक्र पर हम क्लिक करते हैं। नागार्जुन जो सागर बाँध है वो किस नदी में स्थित है? तो नागार्जुन सागर बाँध चेनाब नदी के पास है या कोयना है या कृष्णा है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर जो होगा कृष्णा नदी जो है, कृष्णा नदी पर ही नागार्जुन सागर बाँध बना हुआ है, तो हम कृष्णा नदी पर क्लिक करते हैं। निम्नलिखित में से देखें कौन सा एक ग्रह है जिसे हम भोर का तारा के नाम से जानते हैं? तो बुध को हम कहते हैं या शुक्र को, मंगल को या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर, क्योंकि भोर का तारा, साँझ का तारा ये जो होता है शुक्र को बोला जाता है, सबसे चमकीला ग्रह शुक्र को बोला, तो शुक्र ही सही होगा, तो शुक्र पर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह जो है सूर्य का चक्कर सबसे कम समय है, अर्थात सूर्य का सबसे कम समय चक्कर लगाने वाला कौन सा उपग्रह है? तो बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है या इनमें से कोई नहीं। तो आप देखिए जो सबसे नजदीक होगा वो सबसे पहले चक्कर लगाएगा, तो बुध जो है सूर्य का चक्कर लगाने में सबसे कम समय लेता है, तो हम बुध पर क्लिक करते हैं। बुध नक्षत्र में एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है? अर्थात जो बुध नक्षत्र है उसमें एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है? 300 होती है, छप्पन होती है या 88 होती है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा 88 जो है इसका सही उत्तर उम्मीद है कि हो जाएगा। चलिए 88 पर क्लिक करते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, आंसर जो हमने दिया था टेस्ट के माध्यम से। चलिए उसका रिपोर्ट आ गई, उसकी रिपोर्ट आ गई, हमने जो है टोटल। आइए एक बार फिर से हम रिपीट कर देते हैं। भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारत में वन अनुसंधान संस्थान जो है देहरादून में स्थित है। वायुमंडल में सबसे अधिक ओजोन कहाँ पर केंद्रित है? वायुमंडल में सबसे अधिक ओजोन जो है स्ट्रेटोस्फीयर पर स्थित है। यूरोपा किसका प्राकृतिक उपग्रह है? तो यूरोपा जो है बृहस्पति का प्राकृतिक उपग्रह है। दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? दुनिया की सबसे बड़े मीठे पानी की झील लेक सुपीरियर है। जो सौर प्रणाली है उसकी खोज किसने की थी? सौर प्रणाली की खोज जो है कॉपरनिकस ने की थी। चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार जो है पृथ्वी पर उसकी भार के बराबर होता है, एक बटा छठवां भाग के बराबर होता है। जो बनिहाल दर्रा है वो भारत में किस राज्य में स्थित है? तो बनिहाल दर्रा जो है जम्मू कश्मीर में है। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे चमकीला ग्रह जो है शुक्र को ग्रह को कहा जाता है। पृथ्वी के सर्वाधिक निकट ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी के सर्वाधिक निकट ग्रह जो है शुक्र है। वायुमंडल में सर्वाधिक अस्थायी तत्व कौन सा है? वायुमंडल में सर्वाधिक अस्थायी तत्व जो है जलवाष्प होता है। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? उत्तरी ध्रुव की खोज रॉबर्ट पियरी ने की थी। सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है? सूर्य के सबसे पास ग्रह जो है बुध है।
संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी किलायु है। कोयराबाद किस राज्य में स्थित है? कोयराबाद जो है बिहार राज्य में स्थित है। गुरु शिखर की चोटी किस राज्य में स्थित है? गुरु शिखर की चोटी जो है राजस्थान में स्थित है। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? विश्व की सबसे गहरी झील जो है बैकाल झील है। विश्व की सबसे नवीनतम चोटी कौन सी है? विश्व की सबसे नवीनतम चोटी माउंट एवरेस्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह है जो चारों ओर घूमने वाला है, उसका कोई भी उपग्रह नहीं होता? तो बुध और शुक्र जो है वो ऐसा ग्रह है जिसके चारों ओर घूमने वाला कोई भी उपग्रह नहीं होता। सौरमंडल के बारे में विश्व के समक्ष जो है जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को जाता है? तो सौरमंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय जो है कॉपरनिकस को जाता है। भारत में सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत में सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक राज्य जो है कर्नाटक है। कालाहारी जो मरुस्थल है वो कहाँ पर स्थित है? तो कालाहारी मरुस्थल जो अफ्रीका में स्थित है। सौरमंडल का कौन सा ग्रह जो है वो लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? तो शुक्र ग्रह जो है सौरमंडल का वो पृथ्वी जितना बड़ा है। नागार्जुन सागर बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? नागार्जुन सागर बांध जो है वो कृष्णा नदी पर स्थित है। निम्न में से कौन सा एक ग्रह है जिसे भोर का तारा के नाम से जाना जाता है? तो शुक्र जो ग्रह है उसे भोर के तारा के नाम के से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह जो है सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? तो सूर्य का सबसे कम समय में चक्कर लगाने वाला जो ग्रह है उसे बुध ग्रह कहा जाता है। बुध नक्षत्र में एक वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है? तो बुध नक्षत्र में एक वर्ष में दिनों की संख्या 88 होती है। तो उम्मीद करता हूं आज का जो टेस्ट रहा वो बेहद अच्छा रहा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। जय हिंद, जय भारत।